हम सिरी राम मंदिर निर्माड की कथा सुनाते हैं सद्यों पुराना है इतिहास जो हम दो राते हैं हम कथ่ा सुनाते हैं बनसिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है ब्रम्हाजी ने सबसे पहले जब स्रिष्टी को रचाया है और बैकुंठ में नगर एक देवों के लिए बनाया मानस पुत्र है सुर्य देव के जो की मनु कहलाए बनी थी जो बैकुंठ में नगरी पसंद उन्हें आ जाए बोले ब्रम्हा मनु करो तुम स्रिष्टी का विष्टार सोप दिया है सुर्य पुत्र को ब्रम्हा जीने भार मनु से ही तो हुई है भगतो मानों की रचना लगे सोचने सुंदर नगरी मेरे लिए ही बना ब्रम्हा जी से मांग इसे धर्ती पर लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियो पुराना है इतिहासे जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बनसिरी दाम का मंदिर ये उनकी ही है धरोहें लान सिरी राम का मंदिल ये उनकी ही है धरो है सर्यून दीक टट पर आकर फिर ये नगर बसाया मनु नहीं मानों को भगतों पहले यहां बनाया इसलिए तो कहते भगतों आयोध्या स्वर्ग समाहन स्वर्ग से ही तो सूर्य पुत्र मनु इसको लाए मांग और हुई रचना अवधपुर में मानों जीवन की नीवट की है सबसे पहले धर्म सनातन की क्योंकि सूर्य के पुत्र मनु ने इस नगरी को बसाया सुर्वन सी राजाओं का ही यहां पे शासन आया रिशी मुनी भी अने को तप करने यहां आते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर यह उनकी ही है धरो है बना सिरी राम का मंदिर यह उनकी ही है धरो है सुर्य बंस के राजा हुए यहां एक से एक महान है इतिहास यह सदियों पुराना कहते वेत पुरान ब्रम्हाजी के पुत्र मरीची मरीची सुत कश्यप है कश्यप के सुत विवसवान से आरंभ सुर्य वंस है विवसवान को सुर्य देव का रूप ही माना जाए वैवसवत मनु भी संतान है जिनकी बन कर आए और मनु के दूजे पुत्र का इच्छाकू हुआ नाम इच्छाकू से कुछी हुए और भी कुछी से हुए बावान वंस बेल जो सुर्य वंस की आगे बढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदर ये उनकी ही है धरो है बना सिरी राम का मंदर ये उनकी ही है धरो है बान के पुत्र तो अनरन्य हुए ग्रन्थू की बात कहूं अनरन्य के पुत्र प्रिथू हुए प्रिथू पुत्र त्रिशंकूं और पुत्र हुए त्रिशंकूं के धुन्धु मार कहलाएं धुन्धु मार के सुत का नाम तो युव नाश्व कहा जाएं युवर नाश्व के पुत्र हुए है भगतो फिर मानधाता मानधाता के पुत्र का नाम सुसंधी बोला जाता और सुसंधी से फिर दो पुत्रों का जन्म हुआ धुव संधी और प्रसेन जीत जिनको है कहा जाता धुव संधी के पुत्र भरत फिर तो हो जाते है पावन कथा सुनाते हैं सद्यों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बनसिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है बनसिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है पुत्र भरत के असित हुए है असित के पुत्र सगे महाप्रतापी राजा ऐसे इंद्र देव गेड़ राजा सगर के पुत्र कभग तो असमन जस थाना असमन जस के पुत्र हुए तो अंशुमान दियाना अंशुमान के पुत्र दिलीप दिलीप कि थे भागी रथ जोके स्वर्ग से गंगा लाए करके बड़ा कठिन तपू क्योंकि राजा सगर से छल खुद इंद्र देव ने किया साथ हजार जो पुत्र थे कपिल मुनी ने भस्म किया भागी रत जिनके उधार को गंगा लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सद्यु पुराना है इतिहासे जो हम दो हुराते हैं हम कथा सुनाते हैं बण सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है बना सिरी राम का मंदिल ये उनकी ही है धरो है भागीरत के पुत्र का नाम का कुष्थ कहलाए और फिर पुत्र ककुष्थ के रघु बन करके हैं आए सूर्य वंस में राजा रघु का भगतों जन्म हुआ है बड़े ही प्राकर्मी थे रघु तब रघु कुल नाम पड़ा है राजा रघु के पुत्र हुए जो प्रविध कहलाए प्रविध के होते होते कई पीढिया बीत ही जाए पुत्र हुए जो प्रविध के तो उनका नाम था शंखन और शंखन के पुत्र का नाम तो भगतों पड़ा सुदर्शन अगनिवर्ण फिर पुत्र सुदर्शन के हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहासिं जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बन सिरी राम का मंदर ये उनकी ही है धरो है अगनिवर्ण के पुत्र तो भगतों सी घ्रण कहलाए और पुत्र सी घ्रण के हैं मरू बन करके आए हुए पुत्र जो मरू के उनका प्रसूस रुक था नाम प्रसूस रुक के सुत्य अंबरीश कहते बेद पुरा और पुत्र अंबरीश के भगतों नहुश कहाते हैं ययाति नाम दिया अंबरीश ने पुत्र जो पाते हैं ययाति पुत्र का नाम न भाग न भाग का है अज अज के पुत्र हुए हैं भगतों फिर तो राजा दश्रत पुत्र रूप में सिरी राम जिनको हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहासे जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है वही अयोध्या नगरी है जहां सिरी राम जन में हैं यही तो वर्णन मिलता है बाल में की रामायन में एक से प्रिष्ठ बहत्तर तक जो पढ़ते जाएंगे सिरी राम की वन्शा वली का वर्णन पाएंगे रामायन से भली भात सब आपत परचित हैं जंग भूमी अयोध्या इनकी अब जो उपस्थित हैं साथ समय के वन्स राम का आगे बढ़ता जाएं बीत गई कई सदिया चिन्ह उनके धुमिल हो जाएं एक दिन राजा विक्रमदित यहां पर आते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर यह उनकी ही है धरो है पाना सिरी राम का मंदिर यह उनकी ही है धरो है त्यागी राज ने राजा विक्रमदित्ते को बत लाया सिरी राम मंदिर का उन्होंने फिर निर्माण कराया चौरासी खंभ मिले वह जो विश्व करमाने बनाये वही चौरासी खंभ मंदिर में अस्था पित करवाएं उनके बाद फिर राजा जैचन्द जो कन्नोज से आया राज विक्रमदित्तिक चिन्हित्त जितने सब को हटाया खुद बनवाने का जैचन ने घोशनतों की है लेकिन प्रजावासियों ने अलोच नवड़ी करी हों पानी पत के युध में जैचन्द मारे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है तिहां से जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बनसरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरोहर बन सिवी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है जैचंद को तो अपनी गर्नी का फल मिल गया है महम्मद गौरी के हाथों उसकी हुई हत्या है फिर मुगलों का शासन भगतों भारत में आया दूसरा शासक मुगलों का फिर बाबर को है बनाया बाबर ने तोड़ा मंदिर और मश्जिद बनवाई है किन्तु चिन्ध मंदिर के अब तक देते दिखाई है शिल्प कला और वास्तु कला का जिसमें है निर्माण मश्जिद होते हुए है मिलते जहां मंदिर के निशाण है इतिहास गवाह इसका वो मिट नहीं पाते हैं आवन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है मस्जिद तो वह बनवादी मंदिर को तुडवा के हैं मुगलों कि सेना तूट पड़ी और घाया बड़ा कहें राम लला के मंदिर को है जो भी बचाने आएं मुगलों कि सेना उनके उपर रही तलवार चलाएं कितने राम भगतों का जिसके लिए है रक्त बहां बड़ा भया वह मंजर था वो भूला जाए कहां राम लला के मंदिर को पर बचा नहीं पाएं जहां पे होती पूजा वहां तो अजान शुरू हो जाएं सचे भगत राम के थे वो भूल न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है तिहा से जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बनसिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है बनसिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है सदा किसी का समय एक जैसा ना रहता है हुई सत्य की जीत सदा ये सनातन कहता है सिरी राम के भगतों का था कुंठित बड़ा ही मन तारीख वो छे दिशंबर की उन्नी सो बान बेसन कार सेवकों ने मिलकर जो बीड़ा उठाया है जहां पे मस्जिद बनी बाबरी उसे गिराया है कई कार सेवक दंगों में हुए थे जहां सहीद लेकिन सिरी राम भगतों की आखिर हो गई जी मस्जिद तो गिरी पर मंदिर बना न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है न सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है राष्टिय स्वयम सेवक संघ और कुछ हिंदू परिशद है मंदिर यहीं बनाएंगे वो रहते सदा अडिग है राजनीत की रोटी सेक ने अने को ही दल आए सिरी राम भगतों की भावना पर न समझ वो पाए दोनों पक्ष ही अपने अपने दावे ले करके उच्च तम्याया लेके दरवाजे पर पहुच गए है इतिहास गवाह बढ़ता है जब जब पाप का भार कोई न कोई मसीहा आता करने को था दोहजार चोदा में मोदिज जीत ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है और यूपी में योगी बाबा का है शासन आया है कटर पंथी होने का सबने इलजाम लगाया सबका साथ और सबके विकाश को कहते हैं मोदी जी किन्तु धर्म विरोधियों के लिए सत्त बड़े योगी जी नियम और कानून के जो भी आड़े आएगा बुल्डो जर बाबा का बुल्डो जर चल जाएगा थी सरकार डबल इंजन की रंग दिखाया है यूपी को अपराध मुक्त भी करके दिखाया है और फिर राम मंदिर बनवाने का बीडा उठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सदियों पुराना है इतिहास जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी लाम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है बना सिरी लाम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है सिरी राम है एक कल्पना कोई ये कहता है सच का पलड़ा किन्तु हमेशा भारी रहता है और किसी ने कहां ये मंदिर तो बनवाएंगे लेकिन कब तक बनेगा ना तारीख बताएंगे सिरी राम के भगतों ने आकिर जैसा ही चाहा चला अभियोग अदालत में फिर निर्णे भी आया वादा किया जो मोदी जी ने करके दिखाया है भव्य बड़ा ही मंदिर सिरी राम का बनाया है प्राड प्रतिष्ठा की तारीख भी सब को बताते है पावन कथा सुनाते हैं सद्यों पुराना है तिहा से जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरोहर बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरोहर सिरी राम के भगतों में अब छाई है खुश हाली 22 जनवरी का दिन जैसे होगी नई दिवाली मोदी जी है तो मुमकिन है कहता संत समाज दिल्ली के सिंहासन पर रहे राम भक्त का राज सारे धर्म विरोधी बगतों चाहे एक हो जाए मन में कर लो निश्चे हम मोदी जी को ही लाए हन से राज रल हन रहे इन का सदा ही आभारी दियस पाल नगाई कथा मंदिर निर्मार किशारी फोजी सुरेश लिखता भक्त जै सब चाहते है पावन कथा सुनाते हैं सद्यों पुराना है तिहासे जो हम दोहराते हैं हम कथा सुनाते हैं बना सिरी राम का मंदिर ये उनकी ही है धरो है